Dawn of modern physics. आप लोग हेडिंग दें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। देखिए बेटा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो होती है ना, ये some time as a wave behave करती हैं। तो एक तो इनके अंदर होता है वेव नेचर, और एक इनके अंदर एक और नेचर भी होता है, और उसे हम कहते हैं पार्टिकल नेचर। मतलब यह है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के पास बेटा एक नेचर होता है या दो नेचर होते हैं? दो नेचर। तो मतलब ये ये कैसी है बेटा? ये डुअल नेचर होती है। तो इनकी नेचर डुअल होने का मतलब ये है कि इनके अंदर वेव नेचर भी होता है और पार्टिकल नेचर भी होता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि किसी एक एक्सपेरिमेंट के अंदर दोनों में से कोई एक नेचर ही शो होता है। कुछ एक्सपेरिमेंट्स में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस अपना वेव नेचर शो करती हैं और कुछ एक्सपेरिमेंट्स में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कौन सा नेचर शो करती हैं बेटा? Particle nature. कोई भी ऐसा एक्सपेरिमेंट नहीं होता जिसमें दोनों नेचर एक ही टाइम पे शो हो रहे हों। जहां वेव नेचर शो होगा वहां पे ये नहीं होगा, जहां पे पार्टिकल नेचर शो होगा वहां पे वेव नेचर शो नहीं होगा। तो बेटा याद रखें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के पास बेटा दो तरह के नेचर होते हैं। जब electromagnetic radiation wave nature show करे तो हम उनको कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का वर्ड हम तब यूज करते हैं जब कौन सा नेचर वहां पे शो हो रहा हो, वेव नेचर। और याद रखें कौन सी दो चीजें ऐसी हैं जो अगर कोई भी शो करेगा तो उसके बारे में हम ये कहेंगे कि उसके अंदर वेव नेचर है। तो बेटा याद रखें वो होती है इंटरफेरेंस एंड डाइफ्रैक्शन। तो बेटा जब भी कोई चीज डाइफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस इन दोनों में से कोई एक फिनोमिनम भी शो कर दे, या वो इंटरफेरेंस शो कर दे या वो डाइफ्रैक्शन शो कर दे, तो ये दोनों फिनोमिनम बेटा वेव नेचर को रिप्रेजेंट करते हैं या उसको शो कर रहे होते हैं। इसलिए याद रखें बेटा, जब भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इंटरफेरेंस शो कर रही हो या डाइफ्रैक्शन शो कर रही हो, तो हम ये कहेंगे कि वो कौन सा नेचर शो कर रही है, वेव नेचर। और हम बोलेंगे अब ये एज अ क्या बिहेव कर रही हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। अब आ जाए बेटा सेकंड नेचर। जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एक पार्टिकल की तरह बिहेव करे, और याद रखें किस साइंटिस्ट ने सबसे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के बारे में कहा था कि ये एनर्जी के पैकेट्स हैं, पैकेट्स ऑफ एनर्जी।
पैकेट्स ऑफ एनर्जी, और इनको क्वांटा का नाम दिया था। और क्वांटा का मतलब बेटा क्या है? पैकेट या बंडल ऑफ एनर्जी। तो बेटा ये क्वांटा का वर्ड ये रिप्रेजेंट करता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पार्टिकल की तरह बिहेव करती है। तो सबसे पहला साइंटिस्ट जिसने ये प्रिडिक्ट किया या थ्योरी दी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अंदर पार्टिकल नेचर होता है और ये बेसिकली पैकेट्स ऑफ एनर्जी होते हैं या फिर क्वांटा होते हैं, तो उसका नाम था मैक्स प्लांक। तो बेटा मैक्स प्लांक ने ये सबसे पहले कहा था। अगली बात जरा सुने, इसी क्वांटा को ही बाद में हमने किस नाम से बुलाया? फोटोन के नाम से। तो बेटा याद रखें, जब electromagnetic radiation wave nature show करे या एज अ वेव बिहेव करे तो हम उन्हें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहेंगे, और जब electromagnetic radiation particle nature show करे तो फिर हम उनको क्वांटा या फिर फोटोन कहेंगे। तो बेटा याद रखें, फोटोन का वर्ड ये शो करता है कि वहां पे पार्टिकल नेचर जो है वो शो हो रहा है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का वर्ड ये रिप्रेजेंट करेगा कि वहां पे वेव नेचर जो है वो वहां पे शो हो रही है। Types of electromagnetic radiation, E M लिख देता हूं मैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जिनका पार्टिकल नेचर ही हमने पढ़ना है, और पार्टिकल नेचर जब वो शो करें तो उन्हें फोटॉन्स कहते हैं। अब हमने पढ़नी है बेटा टाइप्स ऑफ फोटॉन्स कितनी होती हैं। तो बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेटा, यही एक टॉपिक हमारे सिलेबस में है। अक्सर बच्चे ये पूछते हैं सर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट करना है या कॉम्पटन इफेक्ट करना है, पेयर प्रोडक्शन, बेटा वो कोई चीज हमारे कोर्स में नहीं है। जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ एग्जैक्ट यही हमारे कोर्स में है, और इसके बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनेंगे, अभी मैं आपको करवाऊंगा। क्योंकि बेटा हमारे पूरे सिलेबस में जो आर्टिकल्स आने थे उन्होंने सिलेबस में लिखे हुए हैं। आपको पता है चैप्टर नंबर जो आपका है थ्री फर्स्ट ईयर का, मोशन एंड फोर्स, वो कंप्लीट पूरा चैप्टर ही ऑलमोस्ट हमारे सिलेबस में है, और उसका उन्होंने एक एक आर्टिकल लिखा हुआ है आउटलाइन के अंदर सिलेबस में। तो बेटा याद रखें, जब वो इतने छोटे छोटे आर्टिकल जो कि दिखे वहां पे लिखा हुआ इंपल्स भी है, हालांकि इंपल्स का टॉपिक सिर्फ फोर टू फाइव लाइंस का है, तो उन्होंने उसको भी वहां पे लिखा हुआ है। तो जो सिलेबस इतने छोटे छोटे टॉपिक्स को भी बाय नेम लिख रहा है, तो वो कैसे ऐसा कर सकता है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जैसा इतना बड़ा आर्टिकल, कॉम्पटन इफेक्ट जैसा आर्टिकल या पेयर प्रोडक्शन जैसा आर्टिकल, इनको वो नाम से ना लिखे। तो इसलिए बेटा वो सब हमारे कोर्स में नहीं है। सिर्फ हमारे कोर्स में बेटा ये टाइप्स ऑफ फोटॉन्स हैं और फोटॉन्स के फार्मूले हैं, लेकिन इनके बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो भी देखेंगे हम कैसे बनेंगे। तो बेटा टॉपिक का नाम आपके पास आ गया, टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस या फिर फोटॉन्स। देखिए बेटा, बेटा टोटल सेवन टाइप्स के फोटॉन्स होते हैं। बेटा सबसे फर्स्ट का नाम लिखें, रेडियो, तो बेटा ये आपके पास आ जाएगा बेटा रेडियो वेव्स। नंबर टू बेटा कौन सा आ जाएगा आपके पास? माइक्रोवेव्स। नंबर थ्री बेटा कौन सा आ गया आपके पास? इंफ्रारेड। इंफ्रारेड को बेटा हम शॉर्ट में I R बोलेंगे। अगली बात इसके बाद लिखें जरा, आर ओ वाई रॉय जी बिव। ये आपने ऐसे ही लिखना है जैसे मैंने लिखा है, विबग्योर से याद नहीं करना, इसको याद करना है रॉय जी बिव। तो बेटा यह पे लिख लिया आपने, और इसके बाद लिखें आगे अल्ट्रा वायलेट, अल्ट्रा वायलेट, और इसको हम लिखेंगे बेटा, इसको बोलेंगे हम यूवी। आगे लिखें बेटा एक्सरेज, और फिर आगे लिखें आप बेटा गैमा रेज। तो एक्स रेज और गैमा रेज। देखिए बेटा, ये बेटा आपके पास बेटा नंबर वन है, ये नंबर टू है, ये नंबर थ्री है। बेटा यहां से लेकर यहां तक ये जो सेवन कलर्स हैं, इस सेवन कलर्स को हम व्हाइट लाइट या फिर विजिबल पार्ट ऑफ स्पेक्ट्रम कहते हैं। बेटा देखें, व्हाइट लाइट भी कह सकते हैं इसको या फिर विजिबल। तो बेटा याद रखें विजिबल पार्ट या फिर आप लिख लें इसको व्हाइट लाइट। तो बेटा विजिबल पोर्शन या व्हाइट लाइट बेटा किस नंबर पे आया? ये बेटा आ गया फोर्थ नंबर पे, आगे बेटा आ गया फिफ्थ, ये आ गया सिक्स्थ, ये आ गया सेवन। तो बेटा मुझे सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर करें कि बेटा हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या फोटॉन्स की बेटा टोटल कितनी टाइप्स होती हैं? Seven types, radio waves, microwaves, infrared, white light या फिर visible light, ultraviolet, X rays, gamma rays. देखिए बेटा, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये सात चीजें हैं और इन सातों में से सिर्फ एक ही है जो हमें नेकेड आई से नजर आता है, और वो सिर्फ कौन है? व्हाइट लाइट या फिर विजिबल पार्ट, ये वाला। बाकी तीनों ऊपर वाले और तीनों नीचे वाले ये हम अपनी आंख से नहीं देख सकते। हाँ, डिटेक्टर से इन्हें क्या कर सकते हैं? डिटेक्ट। लेकिन इन सातों में से नजर सिर्फ हमें कौन आता है? Visible light. अगली बात, ये जो विजिबल लाइट है या व्हाइट लाइट है, इसके आगे फर्दर कितने कलर्स हैं? सेवन कलर्स। कौन कौन से? रेड है, ऑरेंज है, येलो है, ग्रीन है, ब्लू है, इंडिगो है, वॉयलेट है। तो बेटा ये वाला आ गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये सातों के सातों जितनी भी हैं, इन सातों की फ्रीक्वेंसी अलग है, इन सातों की वेवलेंथ अलग है, इन सातों की एनर्जी अलग है, इन सातों का मोमेंटम अलग है। तो अब जरा देखें बेटा, जब आप ऊपर से नीचे आएंगे तो ऊपर से नीचे आते हुए याद रखें कि बेटा फ्रीक्वेंसी बेटा क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। सिमिलरली ऊपर से नीचे आते हुए जो बेटा आपके पास है एनर्जी, एनर्जी भी इंक्रीज करेगी। सिमिलरली ऊपर से नीचे आते हुए बेटा मोमेंटम भी क्या करेगा, मोमेंटम बेटा आपका क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। लेकिन एक ही चीज है जो ऊपर जाते हुए बढ़ती है, और बेटा ऊपर जाते हुए बेटा क्या बढ़ेगी, वेवलेंथ बढ़ेगी, लैम्डा बढ़ेगा। तो बेटा याद रखें, मुझे आप एक बात बताएं कि इन सातों की सातों में से सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है? तो आप देख सकते हैं बेटा ऊपर से नीचे आते हुए फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, तो सबसे नीचे कौन है बेटा, गैमा रेज। तो बेटा अगर मैं क्वेश्चन करूं पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, गैमा रेज की। और जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा उसी की एनर्जी ज्यादा, उसी का मोमेंटम ज्यादा। क्योंकि ये तीनों चीजें बेटा नीचे आते हुए बढ़ रही हैं, तो इसका मतलब बेटा क्या है कि सबसे नीचे कौन है, गैमा। तो गैमा की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, गैमा की एनर्जी सबसे ज्यादा है, और गैमा के फोटॉन की मोमेंटम सबसे ज्यादा है। और अगर मैं कहूं पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में सबसे बड़ी वेवलेंथ किसकी है, तो बेटा वेवलेंथ बेटा ऊपर जाते हुए बढ़ रही है, और सबसे जो ऊपर होगा उसकी लैम्डा सबसे ज्यादा होगी। और सबसे ऊपर बेटा कौन है, रेडियो वेव्स। तो बेटा रेडियो वेव्स जो होंगी बेटा उनकी वेवलेंथ बेटा सबसे क्या होगी, ज्यादा होगी। तो ये तो हो गया बेटा पूरे स्पेक्ट्रम की बात। अगर मैं कहूं सिर्फ विजिबल लाइट की बात करूं तो बेटा विजिबल लाइट के सेवन कलर्स में से सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, तो आपने बेटा सीक्वेंस यही वाला लिखना जैसे मैंने लिखा हुआ है। और आप देख रहे हैं बेटा कि ऊपर से नीचे आते हुए फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, तो जब आप ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, तो विजिबल लाइट का कौन सा रंग है जो सबसे नीचे है, वॉयलेट। तो बेटा वॉयलेट की फ्रीक्वेंसी सबसे क्या है, ज्यादा, उसी की एनर्जी भी सबसे क्या होगी, ज्यादा, उसी का मोमेंटम भी सबसे क्या होगा, ज्यादा। और नीचे से ऊपर जाते हुए लैम्डा बढ़ता है। तो अगर मैं कहूं विजिबल पार्ट में सबसे बड़ी वेवलेंथ किस कलर की होती है, तो सबसे ऊपर कौन है, रेड। तो बेटा रेड का लैम्डा सातों रंगों में से सबसे ज्यादा होगा। और बेटा याद रखें ये जो नाम रखे गए हैं ना, इंफ्रारेड या अल्ट्रा वायलेट, वो इस सीक्वेंस को देख के रखे गए हैं। देखें भला कैसे, इंफ्रा कहते हैं पहले, इंफ्रारेड कहते हैं रेड से पहले, क्योंकि इंफ्रारेड के बाद कौन आएगा, रेड आएगा। और अल्ट्रा कहते हैं बाद वाले को, तो अल्ट्रा वायलेट का मतलब क्या है, वायलेट के बाद वाला। तो बेटा जो वायलेट के बाद आएगा वो अल्ट्रा वायलेट, और जो रेड से पहले आएगा वो इंफ्रारेड। तो ये नाम इस तरह से रखे गए हैं। इसलिए बेटा आप जब भी लिखेंगे तो बेटा आप I R के बाद लिखेंगे रॉय जी बिव, नीचे आ जाएगा बेटा अल्ट्रा वायलेट। तो बेटा पूरे के पूरे विजिबल स्पेक्ट्रम में सबसे बड़ा लैम्डा किसका है, रेड कलर का, और सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी एनर्जी मोमेंटम किसका है, वॉयलेट कलर का। अच्छा अगली बात जरा देखें इन सातों की सातों की फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है, एनर्जी डिफरेंट है, मोमेंटम डिफरेंट है, लैम्डा डिफरेंट है, लेकिन इन सातों की क्या सेम है? तो बेटा याद रखें इन सब की स्पीड सेम है और सब के सब फोटॉन्स की स्पीड बेटा कितनी है, three into ten to power eight metre per second. लेकिन ये सब की स्पीड सिर्फ सेम कहां पे है? वैक्यूम में। तो बेटा इन सातों की सातों फोटॉन्स की जितने भी हैं, ये रेड है, वॉयलेट है, ब्लू है, microwaves, radio waves, X rays, gamma rays, इन सब की बेटा स्पीड कितनी है? Three into ten to power eight metre per second in vacuum. तो सबकी स्पीड बेटा क्या है? सेम है। बाकी ये चारों चीजें सबकी क्या है? डिफरेंट है। एक बात ये, ये सातों की सातों बेटा ये कौन सी वेव्स हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस बेटा ये किस में ट्रेवल कर सकती हैं? वैक्यूम में भी और मीडियम में भी। तो ये सारी चीजें बेटा वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती हैं और मीडियम में भी ट्रेवल कर सकती हैं। अब ये सब कुछ करने के बाद अब आगे मैं लिखवा रहा हूं फार्मूले कि फोटॉन्स के फार्मूले क्या होंगे, फ्रीक्वेंसी का फार्मूला, एनर्जी का फार्मूला, मोमेंटम का फार्मूला, लैम्डा का फार्मूला। जितने भी फार्मूले मैं लिखूंगा ना वो सारे फार्मूले सिर्फ किसके लिए होंगे? फोटॉन्स के लिए। ये बात याद रखें। अब आगे जरा लिखते हैं बेटा फार्मूले बेटा क्या क्या हैं फोटॉन्स के। तो बेटा लिखें जरा, फोटॉन की बेटा जो एनर्जी होती है ना, एनर्जी का फार्मूला होता है E is equal to H F, जिसमें बेटा ये एच क्या चीज है बेटा? एच बेटा है प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक्स कांस्टेंट होता है बेटा। और इस प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू बेटा आपने याद रखनी है six point six three into ten to power minus thirty four joule second. और बेटा याद रखें प्लैंक्स कांस्टेंट के बेटा जो यूनिट्स हैं जूल सेकंड, ये किस क्वांटिटी से मैचिंग है? वो क्वांटिटी हमारे कोर्स में तो नहीं है, लेकिन वैसे लिख लें आप कि बेटा इस एच के जो यूनिट है बेटा वो मैचिंग है बेटा एंगुलर मोमेंटम से। एंगुलर मोमेंटम बेटा, एंगुलर मोमेंटम और प्लैंक्स कांस्टेंट दोनों के बेटा यूनिट्स बेटा क्या है? सेम। इसके भी जूल सेकंड होते हैं, इसके भी जूल सेकंड होते हैं। अच्छा, जब न्यूमेरिकल में आपको एच की वैल्यू पुट करनी होगी तो आप सिर्फ ये पुट करेंगे six point six into ten to power minus thirty four, क्योंकि बेटा mdcat में कैलकुलेटर तो अलाउड नहीं होता, इसलिए आपने हमेशा डेसिमल के बाद जस्ट वन डिजिट तक को आपने करना है। इसलिए बेटा आप जब भी न्यूमेरिकल आएगा तो एच की वैल्यू ये वाली पुट करके आप उसे सॉल्व करेंगे six point six into ten to power minus thirty four joule second. तो बेटा ये एच तो आ गया प्लैंक्स कांस्टेंट। तो बेटा जितने भी फॉर्मूले मैं अभी लिखवाने लगा हूं ना, ये सारे किसके लिए हैं? सिर्फ फोटॉन्स के लिए। तो किसी भी फोटॉन की बेटा एनर्जी क्या है बेटा? E is equal to H F. और बेटा याद रखें फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या होता है फोटॉन का? सी ओवर लैम्डा। क्यों? क्योंकि आपको पता है बेटा speed of light is equal to होता है frequency of light into wavelength of light. तो C is equal to F lambda. अगर यहां से एफ निकालें तो बेटा एफ की वैल्यू बेटा कितनी आ जाएगी? सी ओवर लैम्डा। और सी बेटा क्या चीज है? स्पीड ऑफ लाइट, जिसकी वैल्यू हम सबको हमेशा याद रखनी है three into ten to power eight metre per second.
अच्छा बेटा, अब आप यहाँ पे अगर देखें तो अगर मैं एफ की वैल्यू यहाँ पुट करूं तो बेटा एनर्जी का फॉर्मूला कैसे लिखा जाएगा? E is equal to H C over lambda. तो बेटा ये फार्मूला एनर्जी का है जो लैम्डा की टर्म्स में है, ये वाला बेटा फ्रीक्वेंसी के साथ है। आप देख सकते हैं बेटा कि एनर्जी और लैम्डा एक दूसरे के बेटा क्या है? इनवर्स, क्योंकि एच और सी कांस्टेंट है। तो बेटा किसी भी फोटॉन की एनर्जी वेवलेंथ के क्या होती है? इनवर्स होती है। तो बेटा एक ये पॉइंट आपने याद रखना है। देखिए बेटा फ्रीक्वेंसी भी लैम्डा के इनवर्स है क्योंकि सी एक कांस्टेंट है, तो किसी भी फोटॉन की फ्रीक्वेंसी भी लैम्डा के बेटा क्या होती है? इनवर्स होती है। एनर्जी भी लैम्डा के इनवर्स, फ्रीक्वेंसी भी लैम्डा के इनवर्स। और एनर्जी फ्रीक्वेंसी के साथ क्या है? तो आप देख सकते हैं बेटा एनर्जी और फ्रीक्वेंसी बेटा आपस में क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जितना फोटॉन की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी उतना उस फोटॉन की एनर्जी ज्यादा होगी। अब यहां बेटा एक और चीज जरा देखें कि जितने भी ये फोटॉन्स होते हैं ना, इन सब फोटॉन्स के बारे में एक चीज याद रखें, सारे फोटॉन्स जितने भी हैं इन सब का बेटा चार्ज क्या होता है? जीरो होता है। इन पर ना तो इलेक्ट्रिक फोर्स अप्लाई हो सकती है, ना इन पर क्या लग सकती है मैग्नेटिक फोर्स, क्योंकि इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स सिर्फ उन पे लगती है जिन पर कोई चार्ज हो, और चूंकि फोटॉन्स पर चार्ज नहीं होता इसलिए फोटॉन्स पर ना तो इलेक्ट्रिक फोर्स एक्ट करेगी ना मैग्नेटिक फोर्स एक्ट करेगी। एक बात। नंबर टू, जितने भी फोटॉन्स हैं इन सब का बेटा रेस्ट मास बेटा कितना होता है? तो आपने याद रखना है कि जितने भी फोटॉन्स हैं, X rays, gamma rays, radio waves, ये सारे के सारे इन सब का बेटा रेस्ट मास बेटा क्या होता है? जीरो। ये भी एमसीक्यू याद रखना बेटा आपने। अगली बात जरा देखें, किसी भी फोटॉन के मोमेंटम का फॉर्मूला लिखें, क्या होता है? P is equal to H over lambda. H तो कांस्टेंट है, तो मोमेंटम भी बेटा लैम्डा के क्या आ गया? इनवर्स। तो मैं यहां पे लिख दूंगा momentum is inversely proportional to lambda. अब यहां बेटा आप एक चीज देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी भी लैम्डा के इनवर्स है, एनर्जी भी लैम्डा के इनवर्स है, एनर्जी भी लैम्डा के इनवर्स है, मोमेंटम भी लैम्डा के क्या है? इनवर्स है। और अगर ये देखें एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और मोमेंटम, ये तीनों चीजें लैम्डा के इनवर्स हैं, और अगर ये तीनों चीजें लैम्डा के इनवर्स हैं तो आपस में तीनों क्या होंगी? Directly proportional. तो अब आप पूरे टॉपिक की समरी ऐसे लिख लें बेटा कि energy is proportional to frequency is proportional to momentum, और ये तीनों बेटा आपस में तो प्रोपोर्शनल है, बट ये तीनों चीजें बेटा लैम्डा के साथ क्या है? इनवर्स है। तो ये बेटा आ जाएगी पूरे टॉपिक की समरी कि energy is proportional to frequency is proportional to momentum, और ये तीनों बेटा किसके इनवर्स हैं? लैम्डा के इनवर्स हैं। इसका मतलब ये हुआ अगर किसी फोटॉन की फ्रीक्वेंसी दूसरे की निस्बत डबल है तो अगर फ्रीक्वेंसी डबल है तो एनर्जी भी डबल होगी, मोमेंटम भी डबल होगा, और अगर मोमेंटम डबल है तो बेटा लैम्डा बेटा क्या होगा? हाफ होगा, क्योंकि लैम्डा और मोमेंटम आपस में बेटा क्या है? इनवर्स है।
सिमिलरली अगर एक फोटोन की फ्रीक्वेंसी फोर टाइम्स है तो उसकी एनर्जी भी फोर टाइम्स होगी, मोमेंटम भी फोर टाइम्स होगा, बट लैम्डा बेटा क्या होगा, वन फोर्थ होगा, क्योंकि लैम्डा बेटा इन तीनों के बेटा क्या है, इनवर्स है, तो लैम्डा बेटा हो जाएगा वन बाय फोर। बेटा एक बात तो ये वाली हो गई, तो बेटा ये एक फार्मूला बेटा आपने याद रखना है मोमेंटम का, ये वाला बेटा आपके पास है फ्रीक्वेंसी का, ये वाला बेटा एनर्जी का है लैम्डा की टर्म्स में, और ये वाला बेटा है एनर्जी का फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में। ये सारे आपने लिखने हैं। और यहाँ पे बेटा एक फार्मूला आपने और लिखना है जो कि आ सकता है, वो ये है कि बेटा आपको पता है कि E is equal to बेटा क्या होता है, एम सी स्क्वायर। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एम सी इंटू सी, क्योंकि सी का स्क्वायर है तो सी इंटू सी लिख सकते हैं। ये जो एम इंटू सी है, mass into speed of light, ये बेटा मोमेंटम है और आगे बेटा सी है। तो बेटा किसी भी फोटोन की एनर्जी का फार्मूला क्या बन गया, E is equal to P C, और सी एक कांस्टेंट है, तो आप देख सकते हैं बेटा एनर्जी और मोमेंटम आपस में क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जो कि मैं पहले ही लिखवा चुका हूं कि एनर्जी मोमेंटम आपस में क्या है, प्रोपोर्शनल है। तो बेटा ये सारे चीजें आपको याद होनी चाहिए। देखिए बेटा एनर्जी और मोमेंटम का फार्मूला, मोमेंटम और वेवलेंथ का फार्मूला, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का फार्मूला, एनर्जी और वेवलेंथ का फार्मूला ए सी ओवर लैम्डा, और ऊपर मैंने एनर्जी का लिखवाया था फ्रीक्वेंसी के साथ जो कि था E is equal to H F. ये सारे पॉइंट्स बेटा आपको होने चाहिए याद। अगली बात जरा देखें और क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, जरा देखें। एक चीज जरा देखें कि बेटा जो आपके पास गैमा का फोटोन होता है, ये बुक की लाइन है कि गैमा के फोटोन की एनर्जी किस ऑर्डर की होती है। बेटा याद रखें गैमा के फोटोन की जो एनर्जी होती है उसका बेटा ऑर्डर होता है वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और याद रखें इलेक्ट्रॉन वोल्ट बेटा एनर्जी का यूनिट होता है और वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है one point six into ten to power minus nineteen joules energy का यूनिट। और याद रखें इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी का बेटा सबसे छोटा यूनिट होता है, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ वर्क और एनर्जी। वर्क या एनर्जी का सबसे छोटा यूनिट बेटा कौन सा होता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और ये एसआई नहीं होता, एसआई यूनिट बेटा एनर्जी का जूल होता है। अच्छा बेटा गैमा के एक फोटोन की एनर्जी बेटा किस ऑर्डर की होती है, one mega electron volt. Mega आपको पता ही होगा मेगा क्या होता है, टेन टू पावर प्लस सिक्स। और बेटा जो रेडियो फोटोन है, रेडियो वेव के एक फोटोन की एनर्जी का ऑर्डर होता है ten to power minus ten electron volt. और अगली बात विजिबल लाइट का भी लिख लें बेटा, जो विजिबल लाइट है जिसे व्हाइट लाइट भी कहते हैं बेटा, एक तो ये बात याद रखें कि इसकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है बेटा 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर तक, जिसमें 400 बेटा किसकी है, ये बेटा होती है वॉयलेट की, और ये बेटा किसकी होती है, रेड की। एक बात। नंबर टू बेटा अगली बात ये बेटा कि जो विजिबल लाइट होती है बेटा इसकी एनर्जी का ऑर्डर क्या होता है, तो बेटा विजिबल लाइट की एनर्जी का ऑर्डर होता है आपके पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो बेटा देखें गैमा फोटोन की एनर्जी का ऑर्डर क्या था? मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, रेडियो का ten to power minus ten electron volt, और विजिबल का बेटा क्या है? सिर्फ इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और याद रखें इसकी एनर्जी की पूरी रेंज भी लिख लें, 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से लेकर ये आपकी होती है 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जिसमें बेटा 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बेटा देखें ये कम एनर्जी है, और कम एनर्जी बेटा रेड की होती है, तो बेटा ये आपके पास बेटा रेड कलर है, और 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बेटा होती है वायलेट कलर के फोटोन की एनर्जी। तो बेटा विजिबल लाइट की एनर्जी बेटा कहां से कहां तक है? 1.8 ईवी टू 3.1 ईवी, और वेवलेंथ बेटा कहां से कहां तक है? 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर तक। ये पॉइंट्स बेटा आपको याद होने चाहिए। और विजिबल लाइट की एनर्जी का ऑर्डर क्या है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती हैं ये एनर्जीज। अच्छा बेटा इसके बाद जरा देखें कि अगर आपके पास बेटा क्वेश्चंस देखें किस तरह के आएंगे। अब मैं आपको 4 टू 5 क्वेश्चंस करवा रहा हूं और वो क्वेश्चन देखें क्या है। देखिए बेटा पहले तो मैं बुक का न्यूमेरिकली दे रहा हूं आपको एग्जांपल जो है। देखिए अगर एक फोटोन है उसका लैम्डा है 1240 नैनोमीटर, तो इस फोटोन की एनर्जी कितनी होगी? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी बतानी है आपने और जूल में भी बतानी है। नॉर्मली हमें जब भी क्वेश्चन आएगा वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में पूछेगा, लेकिन हमें दोनों में निकालना आना चाहिए। तो बेटा आपके पास 30 सेकंड्स हैं, एक फोटोन का लैम्डा गिवन है और आपने एनर्जी निकालनी है जूल में भी और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी। देखिए बेटा आपको पता ही है कि बेटा फार्मूला क्या था आपके पास फोटोन की एनर्जी का लैम्डा वाला, E is equal to H C over lambda. But इस फार्मूले का डिसएडवांटेज ये है कि आपको एच की वैल्यू पुट करनी है, फिर सी की वैल्यू पुट करनी है, फिर लैम्डा पुट करना है, और लैम्डा पुट करने के बाद भी एनर्जी जब आएगी तो वो जूल्स में आएगी, लेकिन नॉर्मली हमें एनर्जी वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कहता है, तो फिर हमें कन्वर्ट भी करनी पड़ेगी। तो इस सारी कैलकुलेशन से बचने के लिए आप ये वाला फार्मूला यूज़ नहीं करेंगे। जब भी आपको लैम्डा गिवन हो और आपको एनर्जी निकालनी हो तो आप हमेशा फार्मूला यूज़ करेंगे ये वाला, 1240 into ten to power negative nine over lambda. और बेटा ये एनर्जी आपको डायरेक्टली किस में आएगी? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी। तो जब भी आपको लैम्डा गिवन हो और आपको एनर्जी निकालनी हो, भले ही वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालनी हो या जूल में निकालनी हो, हमेशा आप ये वाला फार्मूला यूज करेंगे।
मोस्ट ऑफ द टाइम वो ईवी में ही पूछेंगे तो फिर तो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, और अगर जूल में पूछें तब भी फार्मूला यही वाला आप यूज करें, और एंड पे हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट किस में कर लेंगे, जूल में। और जो कैसे कन्वर्ट होगा, क्योंकि one EV is equal to क्या होता है, one point six ten to power negative nineteen joules. अब जरा बेटा इसको हम करते हैं सॉल्व। जरा देखें ई इज इक्वल टू ऊपर क्या बेटा twelve forty into ten to power negative nine, और आपको पता है ये बुक का एग्जाम्पल है आपकी ये, और लैम्डा कितना बेटा ट्वेल्व फोर्टी नैनोमीटर, तो यहाँ पुट करते हैं ट्वेल्व फोर्टी, और नैनो बेटा क्या होता है टेन टू पावर माइनस नाइन, और ये बेटा एनर्जी किस में आएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। देखिए बेटा अब आपको पता है कि ये माइनस नाइन माइनस नाइन से कैंसिल, ये इससे कैंसिल, बेटा हर चीज कैंसिल होगी, बाकी बच क्या गया बेटा वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और अगर इसी को कन्वर्ट किस में करना होता जूल में, तो बेटा one E V is equal to क्या आ जाता one point six into ten to power negative nineteen joules. बेटा आप ये आपके पास आ जाता ईवी में आंसर, ये आ जाता बेटा जूल्स में आंसर। अब बेटा एक क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा हूँ बेटा, वो वाला करें, फिर उसके बाद हम एक दो और क्वेश्चंस करेंगे इसके। जरा देखिए बेटा, अगर आपके पास एक फोटोन है और उस फोटोन की बेटा एनर्जी आपने फाइंड करनी है और उसका जो लैम्डा है बेटा वो आपके पास है फोर हंड्रेड नैनोमीटर, तो आप बताएं बेटा उसकी एनर्जी कितनी होगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स के अंदर। देखिए बेटा हमें लैम्डा गिवन है और क्या निकालनी है एनर्जी। बेटा फार्मूला मैंने क्या लिखवाया है, E is equal to twelve forty into ten to power negative nine, नीचे बेटा लिखेंगे आप लैम्डा, और ये आपको एनर्जी देगा बेटा किसके अंदर, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अब लैम्डा बेटा कितना है आपके पास, लैम्डा की वैल्यू बेटा फोर हंड्रेड नैनो मतलब ten to power minus nine, ऊपर बेटा क्या है twelve forty into ten to power negative nine. बेटा आप देख सकते हैं बेटा नेगेटिव नाइन नेगेटिव नाइन से बेटा कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो बेटा इससे क्या हो जाएगा कैंसिल। देखिए ऊपर बच गया बेटा वन ट्वेंटी फोर, नीचे आ गया फोर्टी। देखिए बेटा अगर ऊपर होता वन ट्वेंटी नीचे होता फोर्टी तो आंसर आता एग्जैक्ट थ्री के इक्वल। जस्ट आपके पास ऊपर लिखा हुआ है वन ट्वेंटी फोर ओवर forty, तो बेटा ये थ्री से बस जरा सा ज्यादा आंसर आएगा, जो कितना आएगा आपके पास थ्री पॉइंट वन, जो कि ऑप्शन देख के आप कर भी लेंगे। तो ये बन जाएगा बेटा थ्री पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये बेटा आपके पास आ जाएगी बेटा एनर्जी की वैल्यू ईवी में। और अगर जूल में वो कह देते, सिर्फ आपने क्या करना था बेटा थ्री पॉइंट वन लिखा हुआ है, ईवी की जगह आप क्या पुट कर देते हैं, one point six into ten to power negative nineteen. तो जो इसका आंसर आता, ये देखें जरा, ये 1.6 है, ये 3.1 है, रफली रफली अगर आप देखें तो आंसर 5 के पास आता है, तो ये आ जाता five into ten to power minus nineteen joule. तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में और जूल में आप दोनों में बेटा इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब एक क्वेश्चन बेटा और करें। एक क्वेश्चन बेटा आपके पास ये है कि अगर एक फोटोन है और उस फोटोन की एनर्जी बेटा आपके पास है 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो बेटा आपने बताना है इस फोटोन का लैम्डा कितना होगा। तो बेटा फार्मूला आपको पता ही है, E is equal to twelve forty into ten to power negative nine, नीचे आ जाएगा लैम्डा, और ये बेटा किस में आ रही है आपके पास, ईवी में। हमने इस दफा लैम्डा निकालना है, लैम्डा वहां लेकर जाएं, ई नीचे लेकर आए, तो लैम्डा इज इक्वल बेटा क्या आ जाएगा, twelve forty into ten to power negative nine, नीचे बेटा आ जाएगा ई, और ये बेटा किस में आ रही है, ईवी में। बेटा ई में एनर्जी कितनी है आपकी, फोर ईवी, तो बेटा हम यहाँ पुट कर देंगे twelve forty into ten to power negative nine, नीचे बेटा आ जाएगा फोर ईवी, और आगे बेटा यहाँ पे ईवी है, ये ईवी बेटा ईवी से बेटा क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब बेटा आपने 1240 को 4 पे डिवाइड करना है। देखिए बेटा अगर ऊपर 1200 होता नीचे 4 होता तो आंसर कितना आता, 300। और बेटा ऊपर हालांकि ऊपर क्या लिखा हुआ है 1240, बाकी 40 बच गया, उस 40 को दोबारा 4 पे डिवाइड करें कितना आएगा 10। तो बेटा ये 300 प्लस 10 करें कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा आपके पास 310 into ten to power minus nine, और बेटा आगे आ जाएगा बेटा मीटर्स, ये बेटा आ जाएगा लैम्डा, और ये ten to power minus nine बेटा क्या होता है नैनोमीटर, ये बन जाएगा बेटा lambda is equal to 310 nanometre. देखिए समटाइम वो कह देता है कि बेटा वर्चुअल मैस ऑफ फोटॉन कितना होता है, तो बेटा वर्चुअल मैस ऑफ फोटॉन जो होता है, मतलब ये वो बेसिकली ये कह रहा होता है कि रेस्ट मैस अगर इतना है तो मूविंग मैस कितना होगा, तो बेटा उसे हम वर्चुअल मैस कहते हैं। और बेटा देखिए वो कैसे आप करेंगे, देखिए आपको पता है E is equal to क्या होता है एम सी स्क्वायर, और E is equal to एक और भी आपने पढ़ा हुआ है E is equal to H F, और अगर ये दोनों की इक्वेशन की एक साइड इक्वल है एनर्जी एनर्जी, तो बाकी दोनों भी इक्वेट कर सकते हैं आप। तो हम क्या लिख सकते हैं बेटा M C square is equal to H F, और यहाँ से बेटा आप एम निकालें तो बेटा ये सी स्क्वायर वहां जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो बेटा क्या बन जाएगा बेटा M is equal to H F over C square. तो बेटा ये होता है, ये जो एम है यहाँ पे बेटा ये क्या है, ये आपके पास बेटा है virtual mass of photon H F over C square. एक चीज और जरा देखें बेटा, अगर आपके पास बेटा एक फोटॉन है और उसका एक ग्राफ गिवन है आपको एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी, तो इस ग्राफ का जो ग्रेडियंट होगा या जो स्लोप होता है, एक ही चीज के दो नाम है, वो किस चीज को रिप्रेजेंट करेगा। तो देखिए बेटा अगर आपके पास यहाँ पे एक ग्राफ है और आपको पता ही है बेटा कि ग्रेडियंट के लिए हम क्या करते हैं, ग्रेडियंट के लिए हम वाई एक्सिस वाली क्वांटिटी को एक्स एक्सिस पे बेटा क्या करते हैं, डिवाइड। तो ग्रेडियंट के लिए बेटा हम क्या करेंगे, एनर्जी को बेटा फ्रीक्वेंसी पे डिवाइड करेंगे। तो बेटा देखें आपको पता है किसी भी फोटॉन की एनर्जी का फार्मूला क्या होता है, E is equal to H F. और अगर मैं फ्रीक्वेंसी बेटा वहां जाके डिवाइड कर दूं बेटा क्या बन जाएगा, E over F is equal to H. इसका मतलब बेटा क्या हुआ कि जब मैं energy versus frequency, energy versus frequency graph का बेटा क्या फाइंड करूंगा, ग्रेडियंट, तो बेटा वो किसके इक्वल आएगा, प्लैंक्स कांस्टेंट के। बेटा इस ग्राफ का जो ग्रेडियंट होगा वो प्लैंक्स कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये भी पॉइंट आपने याद रखना है, एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी ग्राफ का ग्रेडियंट या स्लोप किस क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करता है, प्लैंक्स कांस्टेंट को। इसके बाद बेटा बस तीन mcqs और लिख लें, तीन पॉइंट्स, ये इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन जस्ट वो लिख लें क्योंकि ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कॉम्पटन और पेयर प्रोडक्शन से बेटा रिलेटेड है, बट वो हमारे कोर्स में नहीं है, लेकिन बस तीन पॉइंट्स लिख लें बेटा। अगर तो फोटॉन्स की एनर्जी, अगर फोटॉन्स की जो एनर्जी है वो आपकी लेस देन हो one zero point five mega electron volt, तो मैक्सिमम चांस ये है कि वो फोटॉन्स बेटा क्या करेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ये तो हो गया नंबर वन। और बेटा याद रखें नंबर थ्री ये है कि अगर तो फोटॉन्स की जो एनर्जी है वो ग्रेटर हो किसके, 1.02 MEV के, वैसे इक्वल पर भी हो सकती है, तो आप लिख लें एनर्जी इक्वल या ग्रेटर हो 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, तो बेटा वो फोटॉन बेटा कौन सा फिनोमिनम करेंगे, वो करते हैं बेटा पेयर प्रोडक्शन का। और अगर एनर्जी देखें 0.5 MEV से कम हो तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के चांसेस ज्यादा होंगे, अगर 1.02 या इससे ज्यादा हो तो पेयर प्रोडक्शन के चांसेस ज्यादा होंगे। बट अगर इंटरमीडिएट लेवल की एनर्जी हो, मतलब 0.5 से लेकर 1.02 के दरमियान में, तो फिर वो जो फोटॉन होंगे बेटा उनका मैक्सिमम क्या चांस है कि वो क्या करेंगे, वो कॉम्पटन इफेक्ट करेंगे, जिनकी एनर्जी इंटरमीडिएट रेंज में होगी, मतलब 1.02 से कम और 0.5 से ज्यादा होगी, तो वो बेटा उनके डोमिनेंट जो प्रोसेस वो करेंगे वो होगा बेटा कॉम्पटन इफेक्ट। तो बेटा ये आपके पास बेटा चैप्टर था dawn of modern physics का। नेक्स्ट बेटा हम करेंगे इसके बाद एटॉमिक स्पेक्ट्रा का आर्टिकल इंशाअल्लाह ताला। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज।